सुप्रभात विद्यार्थियों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो विद्यार्थियों, आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोग पढ़ेंगे अर्थ के आधार पर वाक्य भेद, इसका ये दूसरा भाग। तो विद्यार्थियों, इसके पिछले भाग में आपने पढ़ा था अर्थ के आधार पर जो वाक्य के आठ भेद होते हैं उनमें से चार आप पढ़ चुके थे, विधानवाचक, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक और आज्ञावाचक। ये आप पढ़ चुके थे पिछले वीडियो में। तो आज जो बाकी हमारे चार बचे हुए हैं, इच्छावाचक या इच्छार्थक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य, विस्मयादिबोधक और संदेहवाचक, तो ये आज आप पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो विद्यार्थियों, पांचवा जो अर्थ के आधार पर वाक्य भेद है वो है इच्छावाचक या इच्छार्थक। तो नाम से ही आप समझ सकते हैं, यानी कि जो इच्छा होती है हमारी, अभिलाषा, डिजायर, जिन वाक्यों में किसी की इच्छा, मनोकामना, आशीर्वाद, मंगल कामना आदि भाव प्रकट हों, वह वाक्य इच्छावाचक या इच्छार्थक वाक्य कहलाता है। तो इसमें इच्छा भी होती है और अगर आप आ, किसी वाक्य में कोई किसी को आशीर्वाद दे रहा है, किसी के लिए कुछ अच्छा कह रहा है, तो वहाँ भी इच्छार्थक वाक्य ही होगा। उदाहरण देखते हैं। आपका नाम रोशन हो। देखिए, आप किसी की आ, मंगल कामना कर रहे हैं कि उसकी उम्र, उसका नाम रोशन हो। अगला है, आपकी उम्र लंबी हो। आपको नव वर्ष की शुभकामनाएं। तो कभी आप किसी को बधाई देते हैं नव वर्ष की, तो वह भी क्या है, इच्छावाचक या इच्छार्थक वाक्य। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसे किसी का जन्मदिन आया तो आप उसे क्या करते हैं, बधाई देते हैं, तो यह भी क्या है, इच्छार्थक वाक्य। अगला है, आप हमेशा खुश रहो। तो आप ये क्या कर रहे हो, मंगल कामना कर रहे हो किसी की। आपकी यात्रा मंगलमय हो। तो यह सारे जितने भी वाक्य हैं सभी क्या हैं, इच्छावाचक या इच्छार्थक वाक्य। वाक्य का अगला भेद है अर्थ के आधार पर विस्मयादिबोधक वाक्य। विस्मय का अर्थ होता है आश्चर्य। जिन वाक्यों से आश्चर्य, हर्ष यानी कि खुशी, घृणा, प्रसन्नता, शोक, दुख, भय यानी कि डर आदि भाव प्रकट हों, वे वाक्य विस्मयादिबोधक वाक्य कहलाते हैं। इन वाक्यों में विस्मयादिबोधक शब्दों का प्रयोग होता है और उनके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसका प्रयोग किया जाता है। अर्थ के आधार पर अगला वाक्य भेद है विस्मयादिबोधक वाक्य। विस्मय का अर्थ होता है आश्चर्य। जिन वाक्यों से आश्चर्य, हर्ष यानी कि खुशी, घृणा, प्रसन्नता, शोक, दुख, भय आदि भाव प्रकट हों, वे वाक्य विस्मयादिबोधक वाक्य कहलाते हैं। इन वाक्यों में विस्मयादिबोधक शब्दों का भी प्रयोग होता है और उसके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह का प्रयोग भी किया जाता है।
जो आप यहाँ पर देख सकते हैं रेड कलर में। तो विद्यार्थियों, उदाहरण देखते हैं इसके। अरे, कितना प्यारा मैदान है। तो देखिए, अंदर का भाव है अरे, और इसके बाद आप ये चिन्ह भी देख सकते हैं। अगला है, वाह, कितनी अच्छी सुगंध है। तो ये भी क्या है आपका विस्मयादि बोधक वाक्य। तो इसमें चिन्ह भी देख सकते हैं और शब्द भी देख सकते हैं आप विस्मयादि बोधक। अगला है, सावधान, आगे खतरा है। अगला है, अरे तुम फिर आ गए। तो देखिए यहाँ पर ये क्या है, विस्मयादि बोधक वाक्य। अगला है, छी, कितनी गंदगी है। तो ये भी आपका विस्मयादि बोधक वाक्य है। तो विद्यार्थियों, जहाँ पर भी आप विस्मयादि बोधक शब्द देखें, चिन्ह देखें, तो वहाँ पर आपका विस्मयादि बोधक वाक्य ही होगा। सातवां, तो विद्यार्थियों, अगला जो अर्थ के आधार पर वाक्य भेद है वह है संदेहवाचक वाक्य। संदेह यानी कि जहाँ पर कुछ संदेह हो, यानी कि क्रिया हो रही है नहीं हो रही है यह पता न हो। जिन वाक्यों से क्रिया के पूर्ण होने में संदेह हो, पता न हो कि क्रिया पूरी हो रही है या नहीं हो रही है, वे वाक्य संदेहवाचक वाक्य कहलाते हैं। उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। पहला है, अब तक वह आ चुका होगा। तो देखिए पता नहीं है कि वह आया है या नहीं है, केवल एक अनुमान लगाया गया है। अगला, शायद आज बारिश होगी। तो ये भी क्या है, अनुमान लगाया गया है। अगला है, संभवतः विजय आज स्कूल नहीं जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमें पता नहीं है कि क्या होने वाला है, तो हम केवल एक अनुमान लगा रहे हैं। तो ये सभी क्या है, संदेहवाचक वाक्य हैं। अगला है, दीपक बुझ गया होगा। अगला है, रमा खाना पका चुकी होगी। तो विद्यार्थियों यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी उदाहरणों में कि कार्य पूर्ण हो रहा है या नहीं हो रहा है, उसका केवल अनुमान लगाया गया है। तो ये वाक्य होते हैं संदेहवाचक वाक्य। तो विद्यार्थियों, जो अंतिम है अर्थ के आधार पर वाक्य भेद आठवां, वह है संकेतवाचक वाक्य। क्या होते हैं? जिन वाक्यों में क्रिया का होना दूसरे वाक्य पर निर्भर होता है। तो यहाँ क्रिया तो होगी लेकिन वह दूसरे वाक्य पर निर्भर होगी, उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों की पहचान किससे होती है? यदि, अगर, इस तरह के अन्य शब्दों से को देखकर की जा सकती है। जैसे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, यदि बारिश आई तो वह नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर एक कंडीशन लग गई है कि वह नहीं आएगा, कब नहीं आएगा? यदि बारिश आई तो। यदि वह मन लगाकर पढ़ता तो आज पास हो जाता। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, संकेतवाचक वाक्य ही है ये।
अगर परिश्रम करोगे तो ज़रूर पास होगे, तो ज़रूर पास होगे, इसके साथ क्या एक कंडीशन लगी हुई है, अगर परिश्रम करोगे, यानी कि ये निर्भर है परिश्रम पर पास होना, तो ये भी क्या है आपका संकेतवाचक वाक्य। अगला है, अगर वह आएगा तभी हम बाजार जाएंगे। तो कंडीशन समझिए यहाँ पर कि अगर वह आएगा तभी हम बाजार जाएंगे, यानी कि हमारा बाजार जाना उसके आने पर निर्भर है। तो एक वाक्य दूसरे वाक्य पर यहाँ पर निर्भर है। तो जहाँ पर वाक्य निर्भर होते हैं वहाँ पर होता है संकेतवाचक वाक्य। तो विद्यार्थियों, उम्मीद है आपको अर्थ के आधार पर वाक्य भेद समझ में आ गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।